नमस्ते मेरे सभी दोस्तों को और मेरे द्वारा लिखित आज एक नहीं कवीता सब तो लिखते हैं अपने ममी पापा के लिए आज मैं लिखा हूँ भाई के लिए से दूर है और वो भाई अपने भाई को याद करते हुए रात के बारवजे क्या करता है बारवज चुका है और उसको याद आया अपने भाई का और वो भाई को जो है फोन करता है और फोन करके बात करता है लेकिन बात करने से वो बोलता है कि मैं आओंगा तो उसके मन में एक क्या कविता जागरित होता है देखते हैं भाई का आने का संदेशा मिला ना जाने कितने सपने देखने का संदेशा मिला संदेशा आया है तू भी जरूराना मन मना के चला जाना भाई है तू यू ना तडपाना भाई है तू यू ना तडपाना उस दिन कैसे भूलू जब एक पल ना देखना ना रह पाता था आखों में आशू थिरक थिरक गिर जाता था भाई भाई पुकारे तू चला आता था अपने हातों से सहलाता था संदेशा आया है तू भी जरूराना खा के आधा चम्मच सहद मेरे लिए बचाता था लेकिन आज भाई आएगा साथ में पूरा चम्मच सहद लाएगा साथ जाते थे पढ़ने मार मैं खाता था आसो उसके निकल आता था आसो मेरे भाई के निकल आता था उसे सोता देख मैं भी आँख भर आ उसे रोता देख उसे रोता देख आँख मेरे भी भर आता था ऐसा भाई है मेरा सोते साथ खाते साथ गाते साथ मुस्कुराते साथ खेलते साथ लड़ते साथ बीते दिन की हर एक बात रुलाता है भाई अब आजा तू ही हसाएगा अब नहीं रहा जाता भाई अब आजा तू ही हसाएगा और अब नहीं रहा जाता भाई संदेशा आया है तू भी आएगा अब लगता है और ना तड़ पाएगा अब लगता है और ना तड़ पाएगा यह मेरे हर एक भाई का संदेश मैं सभी को यह dedicated करना चाहता हूं जो अपने भाई की याद में दूर रहते हैं और ूनको याध करते हैं आपको आगर यह मेरा लिखेत कविदा पसंद आए तो हस्टेख डियम प्र झाल